नमस्कार दोस्तों, पहाड़ीआयुर्वेदिक में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने कमल गट्टा लेकर आया हूं और इसी के फायदे के बारे में आपको बताऊंगा। तो दोस्तों देख लीजिए, पहचान लीजिए, इसे कमल गट्टा कहते हैं और यह हमारे शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। तो दोस्तों, कमल गट्टे का फ़ायदा जानने से पहले हम कमल गट्टे को ठीक से जान ले, पहचान ले कि इसका क्या-क्या सामान इस्तेमाल करना है, यूज करना है। तो दोस्तों, यह कमल गट्टा फाड़ने के बाद इसके अंदर बीज निकलता है, वह बीज मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों, कमल गट्टे को फाड़ने के बाद देखिए इस तरह से बीज निकलता है, वह बीज मैं आपको दिखा रहा हूँ, देख लीजिए। ये देखिए दोस्तों, ये कमल गट्टे का बीज है। दोस्तों, इस तरह से कमल गट्टा को फाड़ने के बाद उसके अंदर इस तरह से बीज निकलता है। तो दोस्तों, कमल गट्टा के बीज को फाड़ने के बाद इस तरह से सफ़ेद सफ़ेद अंदर बीज निकलता है, इसे कमल गट्टा गिरी कहते हैं। तो देखिए दोस्तों, यह है कमल गट्टा गिरी, इसी को खाया जाता है। यह बहुत ही पौष्टिक आहार है। बहुत से लोग कमल गट्टा की भाजी बनाकर खाते हैं। तो देख लीजिए दोस्तों, यह कमल गट्टा है जो कि पूरा के पूरा दिखाई दे रहा है। और फिर हमने उसे खोला तो इस तरह से हुआ और फिर कमल गट्टे के अंदर इस तरह से बीज निकला और इस बीज को खोलने के बाद इस तरह से सफ़ेद सफ़ेद गिरी निकला। यह गिरी बहुत सारे आयुर्वेदिक औषधियों से भरा हुआ है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए मैं आपको यह बता दूं कि यह कमल गट्टा का बीज जब कच्चा रहता है तो हरा रहता है और सूख जाने के बाद काला हो जाता है और इसका पूजा पाठ में इस्तेमाल भी होता है और इसका माला भी बनता है। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं आप कमल गट्टे का बीज और कमल गट्टा दोनों को देख चुके होंगे, पहचान चुके होंगे। तो आओ चलो अब इसके आयुर्वेदिक गुणों को जानें कि यह हमारे शरीर के लिए कितना फायदेमंद है। तो दोस्तों, पेटों की समस्त बीमारियों में यह कमल गट्टे का जो सफ़ेद सफ़ेद गिरी आप देख रहे हैं, यह बहुत ही फायदेमंद होता है। यह पेट की एसिडिटी, कब्ज को दूर करता है, पाचन क्रिया को मजबूत करता है, आंत के अंदर होने वाले घाव को ठीक करता है। दोस्तों, मधुमेह, शुगर बीमारी में यह कमल गट्टे का गिरी बहुत ही फायदेमंद होता है। यह शुगर को तुरंत कंट्रोल करता है। दोस्तों, यह कमल गट्टे का गिरी ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करता है। दोस्तों, यह सफ़ेद सफ़ेद दिखने वाला कमल गट्टा का गिरी ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करता है। दोस्तों, यह बहुत ही पावरफुल ताकतवर्धक होता है, शक्तिवर्धक होता है। इसके सेवन से बल बढ़ता है, ताकत बढ़ता है, वीर बढ़ता है।
दोस्तों, पुरुषों को होने वाले शीघ्र पतन में कमल गट्टा का चूरन बनाकर मिश्री मिलाकर एक चम्मच सुबह शाम खाने से वीर गाढ़ा होता है। दोस्तों, स्त्रियों को होने वाले लिकोरिया रोग में भी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है कमल गट्टा का बीज और गिरी। दोस्तों, यह तो हरा हरा है, लेकिन अगर आप दुकान से खरीदेंगे तो आपको यह काला काला मिलेगा। उस काले काले बीज को पत्थर के सिल में पीस कर पाउडर बना लीजिए और मिश्री मिलाकर सुबह शाम सेवन करने से दूध के साथ स्त्रियों को होने वाले रोग लिकोरिया, सफ़ेद पानी की शिकायत दूर होता है। इसके सेवन से करीबन एक महीना तक सेवन करना पड़ता है। दोस्तों, बहुत से लोग कमल गट्टा की सब्जी बनाकर सेवन करते हैं, लेकिन सब्जी किसका बनाते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। तो देख लीजिए दोस्तों, सब्जी इसका बनता है और बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी होता है। इस सब्जी के सेवन से शरीर के अंदर किसी भी तरीके के कमजोरी नहीं आता है, शरीर का इम्यूनिटी पावर बढ़ा रहता है। दोस्तों, बहुत से लोग कमल गट्टा गिरी का हलवा भी बनाकर खाते हैं। इसके हलवा को खाने से नामर्दी दूर होता है, शीघ्र पतन दूर होता है, स्टेमिना पावर बढ़ता है। तो चलो दोस्तों, आज की महत्वपूर्ण जानकारी हम यहीं समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी फ़ायदेमंद हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, पहाड़ी आयुर्वेदिक।